नेशनल पैंथर्स पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष राजीव जोली खोसला और राजस्थान प्रदेश अध्यक्ष अनिल शर्मा ने पैंथर्स पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें उन्होंने लिखा कि 2014 के बाद मोदी सरकार ने सूझबूझ कर जो काम किसानों के लिए की है, वही कुछ काम किसानों के हित में और करने का निवेदन किया है। जैसे किसान फसल उगाता मगर उसे खुदरा व्यापार से मात्र 10 से 20 प्रतिशत दाम मिलता है, जो उसकी मेहनत और फसल पर लगाई गई कीमत भी पूरी नहीं होती है, जिसकी वजह से उसे खुदकुशी तक करनी पड़ती है। मीडिया से बात करते हुए खोसला ने बताया कि किसानों से बात करने से पता चला कि फसल में डालने वाली पोटाश खाद जो पिछले साल 1300 का 50 किलो था, आज वह 1700 का 45 किलो हो गया है। अभी कुछ ही दिनों पहले पंजाब में माल की बेशुमार फसल को किसानों ने सड़कों पर ट्रैक्टर ट्रॉली के नीचे रगड़ दिया, जिसका ज्यादातर लाभ फसल को खरीदकर स्टोर करने वाले या खुदरा बाजार में बेचने वाले कमाते हैं। मेहनत किसान करता है, कमाता कोई और है। राजीव जॉली खोसला ने मोदी सरकार से निवेदन करते हुए कहा कि वह कुछ ऐसा करे जिसमें कि 80 प्रतिशत लाभ किसान को मिले और 20 प्रतिशत लाभ स्टोर करने वालों को और खुदरा व्यापार में बेचने वाले को, जिससे किसान खूब मेहनत कर भारत को सर्वप्रिय बनाने में सभी को तैयार करे। क्योंकि चाहे इंजीनियर हो या डॉक्टर, टीचर या अधिवक्ता हो या मजदूरी करने वाला जनमानस, खाना तो उसे किसान द्वारा उगाई हुई फसल से ही खाना पड़ेगा, न कि अन्य पदार्थ से। पैंथर परिवार मौजूदा सरकार की आखिरी संसद सत्र में यह निवेदन करती है और क्या कुछ कहा, आइए सुनाते हैं इस रिपोर्ट में।
मांग है, आज हमने प्रधानमंत्री कार्यालय में एक ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन देने का मकसद रहेगा कि किसानों की समस्याओं को उजागर करने के लिए। किसान परेशान है जब से भारत आज़ाद हुआ। हम ये कहते हैं कि किसानों को 80 प्रतिशत के आसपास लाभ मिले उनकी फसल का। आज खुदरा व्यापार में अगर एक गोभी अगर चालीस रुपए किलो बिकती है तो किसान को मात्र दो से पाँच रुपए किलो ही मिलते हैं। तो इसके बीच का जो गैप है, जो या तो दुकानदार बेचने वाला या जो इसे स्टोर करते हैं, तो वो इसका ज़्यादा मुनाफा लेते हैं, जिसकी वजह से किसानों को खुदकुशी करनी पड़ती है। मेरी कल ही पंजाब में किसानों से बात हुई, उन्होंने बताया कि एक पोटाश नाम की खाद पड़ती है इसमें फसल में, जिसका बैग पिछले वर्ष तेरह सौ चौदह सौ रुपये का था पचास किलो का, इस वर्ष वो सत्रह सौ रुपये का हो गया पैंतालीस किलो का। तो जिस प्रकार देखा हमने किसानों ने माल्टे की फसल को।
INBCN news के लिए नई दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।